नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे channel ATOZDISHES Usha korjani में। तो आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ गुजराती फेमस डिश उंधियू। सर्दियों के मौसम में और उत्तरायण पर ये गुजराती लोग बनाते हैं। बहुत ही खाने में स्वादिष्ट और सब्जी से भरपूर है। ये काफ़ी सारी सब्जियाँ इसमें इस्तेमाल होती है। इसे आप रोटी, पूरी, पराठे तीनों के साथ खा सकते हैं। तो देर नहीं करते हैं, चलिए बनाना शुरू करते हैं उंधियू। तो सबसे पहले इसमें हम इस तरह से मेथी के मुठिया बनाते हैं, तो वो बना लेंगे। तो उसके लिए हमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए हम वो देख लेते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पे मैंने मेथी ली है, ये करीब मैंने 1 कप ली है। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है 1 कप बेसन, यानी कि ग्राम फ्लोर ले लिया है। बेसन लेने के बाद मैंने यहाँ पे लिया है गेहूं का आटा, ये भी मैंने 1 कप ही लिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है हरी मिर्च, जिसे मैंने बारीक एकदम काट लिया है। ये करीब मैंने 2 हरी मिर्च ली है। उसके बाद मैंने यहाँ पे ली है अजवाइन, ये मैंने 1 चम्मच अजवाइन ली है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है 1 चम्मच हल्दी पाउडर। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर। और फिर मैंने यहाँ पे लिया है Cooking Oil यानी कि तेल। तो ये करीब मैंने 3 से 4 चम्मच तेल ले लिया है। और लास्ट में मैंने यहाँ पे ले लिया है नमक, तो ये मैंने स्वाद के अनुसार लिया है। तो उंधियू बनाने से पहले सबसे पहले हम मुठिया बना लेंगे। तो यहाँ पे जो मैंने 1 कप मेथी ली थी उसे मैंने अच्छे से साफ़ कर कर धोकर एकदम बारीक इस तरह से काट लिया है। तो चलिए मुठिया का आटा तैयार करते हैं। तो सबसे पहले एक इस तरह से बाउल ले लेंगे और इसमें सबसे पहले हम डालेंगे गेहूं का आटा। इसी के साथ हम डाल देंगे ये बेसन। जितना गेहूं का आटा हो उतना ही बेसन, एक एक कप मैंने दोनों लिया है। अब सारे मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, फिर डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, इसी के साथ हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। इसके बाद हम डालेंगे हरी मिर्ची के टुकड़े, एकदम बारीक काट लिए हमने, वो डाल देंगे। और अब हमने ले लिए अजवाइन, ये हाथ में मैंने ले लिए। अब इसे इस तरह से मसल कर डालेंगे ताकि इसका फ्लेवर और भी आए अच्छे से। अजवाइन डालने के बाद जो हमने 3 से 4 चम्मच तेल लिया था वो इस तरह से डाल देंगे और करीब 1 चम्मच जितना बचा देंगे। अब इसके अंदर बारीक कटी हुई मेथी को हम डाल देंगे।
तो यहाँ पे सारी मेथी मैंने अच्छे से साफ़ कर ली थी, धो ली थी और इसे एकदम बारीक काट लिया था। मेथी डालने के बाद इसे हम अच्छे से सबसे पहले मिलाएंगे। पानी आपको तुरंत नहीं डालना है, इसका हमें आटा ही गूंदना है, पर मेथी में थोड़ा सा पानी का मॉइस्चर होता है तो इसलिए आप पहले मेथी डालने के बाद अच्छे से इसे मिला लें, उसके बाद ही हम इसके अंदर हम पानी डालेंगे। तो यहाँ पे सारे मसाले मिक्स हो चुके हैं, मेथी मिक्स हो चुकी है आटे बेसन के अंदर। अब हम बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और आटा गूंद लेंगे। एक ही साथ नहीं डालना है, हमें आटा ना ही ज़्यादा नरम ना ही ज़्यादा कड़क गूंदना है, मीडियम गूंदना है। तो थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालें और अच्छा सा एक आटा तैयार कर ले। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आटा तैयार कर लिया है इस तरह से। तो अभी आप देख सकते हैं ये थोड़ा-थोड़ा चिपक रहा है। तो जो हमने तेल बचा के रखा था वो भी इसके ऊपर लगाएंगे। तो थोड़ा सा हमने मल दिया है। अब जो वो एक चम्मच जितना तेल था हमने आटे पर लगा लिया है। अब इसे थोड़ा सा हम चिकना करेंगे, फिर इसके हम मुठिया बनाएंगे। तो यहाँ पर हमारा आटा चिकना हो चुका है अच्छे से। अब इसमें से एक छोटी सी लोई निकालेंगे इस तरह से और इसके हाथों की मदद से इस तरह से मुठिया बनाएंगे। अगर आप देखते हैं कि थोड़ा सा ये मुठिया बनाते वक्त थोड़ा सा चिपक रहा है तो क्या कीजिए, हाथ में फिर से थोड़ा सा तेल लगा लीजिए, बिल्कुल थोड़ा सा, और ये मुठिया को लेकर इस तरह से रोल कर दीजिए। ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा, बाय चांस अगर चिपकता है इसलिए मैंने आपको बता दिया। इसी तरह से सारे आटे के मुठिया तैयार कर लेंगे। अब जब तक हम मुठिया तैयार कर रहे हैं तो मुठिया को हमें फ्राई करना है। तो यहाँ पे हमने तेल गरम करने रख दिया है और आप देख सकते हैं हमारे मुठिया भी हमने तैयार कर लिए हैं। आप शेप इसका कोई भी तरह से दे सकते हैं, गोल भी दे सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। हमने इस तरह से लंबे मुठिया बनाए हैं। तेल हमारा गरम है, अब इसे एक एक करके डालेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर हमने इसे गरम कर लिया था। अब इसे हम एक एक करके सारे एक बारी में जितने मुठिया डालते हैं वो डाल देंगे। और डालने के बाद आपको एक मिनट तक हाथ नहीं लगाना है, फिर करछी की मदद से इस तरह से पलट देना है। इसे आपको मध्यम आंच यानी कि मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है, क्योंकि इसे हमें अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। नहीं तो क्या होता है, फास्ट फ्लेम पे हम फ्राई कर देते हैं, ऊपर ऊपर से फ्राई हो जाते हैं और अंदर से कच्चे रह जाते हैं और बेसन आटे का फ्लेवर अच्छा नहीं आता है। इसलिए धीमी आंच पर इसे आपको इस तरह से लगातार चलाते हुए फ्राई करना है। करीब इसमें पाँच से सात मिनट लगेंगे। धीमी आंच पर आप इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा-थोड़ा इसका जो कलर है वो चेंज होना शुरू हो चुका है। इसी तरह से चलाते जाइए और दोनों साइड से अच्छे से इसे एकदम सुनहरे क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एकदम अच्छे से ये फ्राई हो चुके हैं।
सिर्फ अभी हम एक मिनट इसे और फ्राई करेंगे ताकि इसका अच्छा एक कलर आ जाए और अंदर तक एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी हमारे ये मुठिया लगे। तो लीजिए, फ्राई होके तैयार है, एकदम क्रिस्पी और सुनहरा कलर भी आ चुका है। इसे हम इस तरह से प्लेट में निकाल देंगे और सारे इसी तरह से फ्राई करते जाएंगे और इसी तरह से प्लेट में निकाल देंगे। ये ऐसे भी खाने में बहुत ही बढ़िया लगते हैं, मेथी के मुठिया बहुत ही टेस्टी। तो आप इसे किसी चटनी के साथ भी खा सकते हैं और थोड़े बहुत आप मुठ-, अ, उंधियों में भी डाल सकते हैं। तो मुठिया हमारे तैयार है। अब चलिए देख लेते हैं हमें उंधियों के लिए और सब्जियां मसाले कौन से कौन से चाहिए। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कप शकरकंदी ली है, जिसे मैंने इस तरह से टुकड़ों में काट लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक कच्चा केला, जिसे मैंने छिलकों के साथ ही इस तरह से टुकड़ों में काट लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एलिफेंट यम, यानी कि जिमीकंद, इसे सूरण भी कहते हैं, ये भी एक कप मैंने लिया है। इसी के साथ मैंने यहाँ पे ले लिया है छोटे आलू, इसे मैंने छील लिया, अच्छे से साफ़ कर लिया। ये करीब मैंने दस से बारह लिए हैं और इसे मैंने इस तरह से कट्स लगा दिए। सारे आलू में मैंने, आप देख सकते हैं, मैंने इस तरह से कट्स लगा लिए, लास्ट तक नहीं लगाए, बस बीच तक ही मैंने इसे कट्स लगा दिए हैं। अब इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है चार हरे बैंगन, इसे भी मैंने इस तरह से कट लगा दिया है। सारे बैंगन में आप देख सकते हैं, लास्ट तक नहीं लगा है, बीच से छोड़ दिया है। अब इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है पर्पल यम, यानी कि रतालू, ये भी मैंने एक कप लिया है। रतालू को मैंने इस तरह से टुकड़ों में काट लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिए हैं ग्रीन पीस, यानी कि हरे मटर, ये करीब मैंने एक कप लिए हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे ग्रीन बीन्स लिए हैं, जिसे हरी सेम भी कहा जाता है, ये भी मैंने एक कप ली है। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिए ग्रीन फ्लैट बीन्स, इसे हरी चपटी फलिया भी कहा जाता है, ये मैंने एक कप ली है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिए सूरती पापड़ी, इसे भी मैंने एक कप लिया है और इस तरह से थोड़ी साबुत रखी है और थोड़े इसके बीज मैंने निकाल दिए हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिए टमाटर, तो मैंने तीन टमाटर लिए और इसे इस तरह से टुकड़ों में काट लिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिए एक बड़ा चम्मच अदरक की पेस्ट। अब इसके बाद मैंने यहाँ पे लिए दो हरी मिर्च, जिसे मैंने इस तरह से टुकड़ों में काट लिया, दो भाग में बांट लिया है और आधा कप मैंने हरा धनिया ले लिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिए एक चम्मच हींग। इसके साथ मैंने यहाँ पे लिया अजवाइन, तो ये भी मैंने एक चम्मच अजवाइन ले ली है। अब यहाँ पे मैंने कुछ मसाले लिए हैं, तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है नमक, तो ये स्वाद के अनुसार ले लिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है लाल मिर्च पाउडर, तो ये मैंने एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर लेने के बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच धनिया पाउडर।
धनिया पाउडर लेने के बाद यहाँ पे मैंने लिया है एक चम्मच जीरा, यानी कि क्यूमिन सीड। जीरा लेने के बाद मैंने यहाँ पे ली है मूंगफली, तो ये करीब मैंने दो चम्मच ली है। और इसी के साथ मैंने यहाँ पे ले ली है तिल, तो वो भी मैंने दो चम्मच लिए। दोनों मैंने दो दो चम्मच लिए, मूंगफली और तिल। और लास्ट में मैंने यहाँ पे ले लिया है गुड़, जिसे मैंने टुकड़ों में काट लिया। ये करीब दो चम्मच जितना मैंने गुड़ लिया है। और इसी के साथ मैंने यहाँ पे ले लिया है ऊंधियो मसाला, ये भी दो चम्मच ले लिया है। यहाँ पे सारे इंग्रेडिएंट्स ख़त्म होते हैं, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम सूरन, शकरकंदी और रतालू को तीनों को हम फ्राई करने वाले हैं। तो जिसमें हमने मुठिया को फ्राई किया था उसी में हम इस तीनों को भी फ्राई करेंगे। तो सबसे पहले हम इसके अंदर डालेंगे ये रतालू। तो सारे रतालू हमने डाल दिए हैं। अब इसे चलाते हुए हमें एक से दो मिनट तक इसे फ्राई करना है, ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक से दो मिनट तक ही फ्राई करना है। तो इस तरह से लगातार चलाते जाएंगे और इसे हम फ्राई करते जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का कलर चेंज हो चुका है। अब इसे हम इस तरह से निकाल देंगे। अब यही तेल के अंदर हम डालेंगे सूरन, इसे जिमीकंद भी कहते हैं। इसे भी हम एक से दो मिनट तक फ्राई करेंगे। थोड़े से ये क्रंची क्रंची हो जाए तब तक ही। वैसे भी हम इसे कुकर में डालकर पकाने वाले हैं तो ज़्यादा आपको फ्राई नहीं करना है। तो एक से दो मिनट इसे भी हो चुके हैं। हम जिमीकंद यानी कि सूरन को भी निकाल देंगे। अब इसके बाद हम डाल देंगे ये शकरकंदी यानी कि Sweet Potatoes. इसे डालने के बाद इसे भी हम एक से दो मिनट तक इसी तरह से चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका थोड़ा-थोड़ा कलर चेंज होना शुरू हो चुका है। अब एक से दो मिनट भी हो चुके हैं। चलिए इसे भी हम निकाल लेते हैं। तो लीजिए तैयार है। अब इसे भी हम प्लेट में निकाल देंगे। इसी तरह से हमने तीनों फ्राई करके तैयार कर लिए हैं। अब हमें एक मसाला बनाना है जो हमें बैंगन और आलू में भरना है, जिसमें हमने कट्स लगाए थे। तो इसके लिए एक बाउल लेंगे, उसमें डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक, क्योंकि हमने मुठिया में भी डाला है तो आपको ध्यान से स्वाद अनुसार नमक डालना है। और एक चम्मच हम उंधियू मसाला डालेंगे और अच्छे से हम इसे मिला लेंगे। तो सारे मसाले हमने मिक्स कर लिए हैं। अब इसके अंदर हमें तेल डालना है। तो जिस तेल में हमने मुठिया और तीनों सब्जियां फ्राई की थी वही तेल इस्तेमाल करेंगे। तो वो तेल मैं दो चम्मच जितना इसमें डाल रही हूँ। तो मैंने दो चम्मच तेल डाल दिया है। अब अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे। ये तेल डालने से क्या होगा, इसमें टेस्ट और भी निखर कर आएगा। तो हमने मसाला तैयार कर लिया है। अब ये मसाले को हम बैंगन में और आलू में अच्छे से भर लेंगे। तो यहाँ पर हमने बैंगन आलू में मसाला भर के तैयार कर लिया है। एकदम अच्छे से मसाला भरा है, आप देख सकते हैं अंदर अंदर तक आपको मसाला भर देना है। तो यहाँ पे हमारे बैंगन आलू मसाले से भरकर भी तैयार है। इसी के साथ हमारे जो ये रतालू शकरकंदी और ये जो सूरन था वो भी तैयार है और हमारे जो ये मुठिया थे वो भी तैयार है। हमने सब तैयार कर लिया है। अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो गैस के ऊपर हम इस तरह से कुकर रख देंगे और रखने के बाद जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो हमने मुठिया सब्जियाँ फ्राई करते वक्त जो तेल का इस्तेमाल किया था, वही तेल का इस्तेमाल हम बनाते वक्त भी करेंगे। तो मैं वही तेल कुकर में ही डाल रही हूँ। इस तरह से आप देख सकते हैं तेल गरम हो चुका है। इसके अंदर हम डालेंगे जीरा। जैसे ये थोड़ा सा चटक जाए इसके अंदर हम डालेंगे अजवाइन, साथ ही साथ डाल देंगे इसके अंदर हम हींग। तो हमने हींग भी डाल दिए है। अब इसके अंदर हम डालेंगे अदरक की पेस्ट। तो हमने यहाँ पे एक चम्मच अदरक की पेस्ट ली है, वो डाल दी है। अब इसे हम एक से दो मिनट तक थोड़ा सा इसे भून लेंगे ताकि इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए और बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आना शुरू हो जाती है। तो हमने एक से दो मिनट इसे भून लिया है। अब इसके अंदर हम मूंगफली और तिल दोनों ही डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है। अब इसे हम एक मिनट तक थोड़ा सा इस तरह से भून लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं भून लिया हमने। अब इसके अंदर हम डालेंगे टमाटर। टमाटर डालने के बाद इसे हम थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने मिक्स कर लिया है इसे। अब इसके अंदर हम डालेंगे मटर। मटर डालने के साथ इसके अंदर हम डालेंगे ग्रीन फ्लैट बीन्स। तो ये हमने डाल दिए हैं। अब इसी के साथ हम डालेंगे सुरती पापड़ी। तो ये मैंने थोड़ी साबुत रखी है, थोड़े से इसके बीज निकाले हैं। अब इसी के साथ हम डाल देंगे ये ग्रीन बीन्स, इसे हरी सेम भी कहा जाता है। तो ये सारी सब्ज़ी आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। तो सारी हमने डाल दी है। अब अच्छे से हम इसे सबसे पहले मिलाएंगे और मिलाने के बाद इसे हम एक से दो मिनट तक इसी तरह से चलाते हुए पकाएंगे। तो यहाँ पे इस तरह से मिक्स करते जाएंगे और इसे पकाते जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक से दो मिनट हो चुका है, हमने अच्छे से इसे मिला लिया है। अब इसके अंदर हमें मसाले डालने हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ डाल रही हूँ नमक। तो ये स्वाद के अनुसार डाल रही हूँ क्योंकि हमने मसाले डालते वक्त और मुठिया बनाते वक्त भी डाला था। और इसी के साथ मैं डाल रही हूँ धनिया पाउडर, फिर डाल रही हूँ हल्दी पाउडर और फिर डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर। सारे मसाले हमने डाल दिए हैं। अब अच्छे से इस पर एक बार मिला लेंगे ताकि सारे मसाले सारी सब्जियों में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो करीब एक से दो मिनट तक इसी तरह से चलाते जाना है और अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर एक से दो मिनट हो चुके हैं, सारे मसाले मिक्स हो चुके हैं। अब इसके अंदर हम डालेंगे आलू। आलू डालने के साथ इसी के अंदर हम डाल देंगे बैंगन।
ये जो हमने मसाला इसके अंदर अच्छे से भरा था, ये दोनों आलू और ये बैंगन मैंने डाल दिए हैं। अब इसी के साथ हम डालेंगे ये कच्चा केला, इससे टेस्ट और भी बढ़िया आता है। हमने तीनों चीज़ें डाल दी हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सारे मसाले सब्जियाँ अच्छे से मिक्स होनी चाहिए, आपको ध्यान रखना है। तो इस तरह से करछी से नीचे से चलाते हुए आपको इसे मिलाना है इस तरह से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा कलर आ चुका है, सारी सब्जियाँ बहुत ही बढ़िया लग रही है, सारे मसाले लग चुके हैं सब्जियों के अंदर। अब जो हमने जिमीकंद, सूरन और शकरकंदी को फ्राई किया था, हम वो डाल देंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ डाल रही हूँ रतालू। रतालू डालने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे ये शक्करकंदी। तो शक्करकंदी डालने के बाद इसी के अंदर हम डाल देंगे सूरन। तो हमने तीनों जो हमने फ्राई किए थे वो डाल दिए हैं। अब जो हमने मुठिया फ्राई करके रखे थे वो भी इस तरह से इसके अंदर डाल देंगे। और जो दो मुठिया हैं इस तरह से हम इसे मसल कर डालेंगे, इससे फ्लेवर और भी बढ़िया आता है। तो यहाँ पे मैंने मुठिया डाले थे और जो दो मुठिया थे इसे मैंने इस तरह से मसल कर डाला है। तो हमने सब डाल दिया है। अब करछी की मदद से इसे हमें अच्छे से मिलाना है। आपने देखा सारी सब्जियों का खेल है, बाकी बनाना इसे बहुत ही आसान है और टेस्टी बहुत ही ये लगता है। तो इस तरह से हमने सारी चीज़ें डालने के बाद इसे अच्छे से मिलाना है। करीब एक से दो मिनट आपको लगेगा ये अच्छे से मिलाते हुए इस तरह से। तो यहाँ पे हमने मिला लिया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे हरी मिर्ची के टुकड़े। हरी मिर्ची के बाद हम इसके अंदर डालेंगे गुड़। तो ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है तो डालें, अदरवाइज़ आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से फिर से इसे मिक्स करेंगे। गुड़ डालने से इसमें थोड़ा सा एक खट्टा मीठा स्वाद आता है और टेस्टी और भी लगता है। तो आप इसे डालें, अगर आप चाहते हैं नहीं डालना तो नहीं भी डाल सकते हैं। ऐसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसके अंदर हम पानी डालेंगे। तो जिस कटोरी से हमने सब्जियाँ ली थी वो मैंने दो कटोरी यानी कि दो कप मैंने इसके अंदर पानी डाल दिया है। तो पानी डालने के बाद इसे एक बार इस तरह से हल्के से मिक्स कर लेंगे और इसके अंदर हम डालेंगे अभी उंधियू मसाला। ये भी आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। अब इसके ऊपर हम डाल देंगे ये हरा धनिया। तो इसे मैंने अच्छे से साफ़ कर कर बारीक काट लिया था। ये करीब मैंने आधा कप लिया था। तो हमने उंधियू मसाला और हरा धनिया भी डाल दिया है। अब अच्छे से इसे एक बार मिला लेंगे।
इसे मिलाने के बाद इसे हमें ढककर दो सीटी आने तक पकाना है। जब दो सीटी आ जाए तो आंच आपको बिल्कुल धीमी कर देनी है और इसे आपको सात से आठ मिनट तक उसी बाफ में आपको धीमी आंच पर पकाना है। तो इस तरह से ढक्कन दे देंगे, दो सीटी आने तक इसे पकाएंगे, फिर धीमी आंच पर इसे हम सात से आठ मिनट तक उसी बाफ में हम इसे पकाएंगे। तो लीजिए, ये तैयार है बढ़िया सा हमारा उंधियू। आपको ध्यान रखना है, सात से आठ मिनट आपको धीमी आंच पर उसी बाफ में आपको बंद ढक्कन में पकाना है। तो इस तरह से आपका बढ़िया सा उंधियू तैयार हो जाएगा। बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है और आप इसे उत्तरायण पर भी बना सकते हो और ऐसे भी बनाइए। सर्दियों के लिए सारी सब्जियां बहुत ही हेल्दी है। इसे आप रोटी के साथ, पूरी के साथ, पराठे के साथ, तीनों के साथ खा सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। तो बनाइए और मुझे कमेंट सेक्शन बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you for watching.